Shree_shivay नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। आप सभी को पता ही है कि सावन का पवित्र महीना चल रहा है और अभी जो गुरुजी की कथा चल रही थी मैनपुरी में, और मैनपुरी की कथा में गुरुजी ने एक कुंदकेश्वर महादेव और अवधूतेश्वर महादेव का एक सफ़ेद दुर्वा वाला उपाय बताया था। कैसे इस उपाय को करना है पूज्य गुरुजी की कथा से सुनकर बहुत ही सरल भाषा में आपको समझाने का प्रयास करूंगी। जितनी भी बड़ी बीमारी होगी इस उपाय को करने से धीरे-धीरे करके खत्म ज़रूर होगी। तो हम उपाय की बात करते हैं जो गुरुजी ने अपनी कथा में सफ़ेद दुर्वा का उपाय बताया था। अगर आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत दिनों से बीमार हो, चाहे उसे किडनी की बीमारी हो, डायलिसिस हो या पेट से संबंधित कोई भी समस्या हो, कोई भी बीमारी हो, तो इस उपाय को ज़रूर करिएगा। इस उपाय को करने के लिए आपको लेनी होगी सफ़ेद दुर्वा। एक आती है हरी दुर्वा जो भगवान गणेश को समर्पित की जाती है, और एक आती है सफ़ेद दुर्वा। सफ़ेद दुर्वा हमें ज़्यादा नहीं लेनी है, जितनी भी आपको मिल जाए 3, 5, 7, 9, 11 उतनी ले सकते हैं। जहाँ हरी दुर्वा रहती है वहीं पर सफ़ेद दुर्वा भी मिल जाती है। और साथ ही साथ हमें लेना होगा एक तांबे का लोटा, जिसमें जल आपको अपने ही घर से भरकर ले जाना है। इन दोनों चीज़ों को लेकर पहुंच जाना है महादेव के मंदिर शिवलिंग के पास। ये उपाय आपको शिव मंदिर में ही करना होगा, घर पर नहीं करना है। शिवलिंग के पास पहुंचकर आपको उत्तर दिशा की ओर फेस करके बैठ जाना है। जितनी भी आप सफ़ेद दुर्वा लेकर आए हैं, 2, 3, 5, 7, वो सफ़ेद दुर्वा आपको चढ़ाना होगा महादेव के शिवलिंग के ऊपर। यहाँ पर आपको चढ़ाना होगा। जब आप शिवलिंग के ऊपर दुर्वा समर्पित करेंगे तो आपको 2 नाम महादेव के लेने होंगे। अभी तक हम महादेव का कोई एक नाम लेकर उपाय करते थे, लेकिन इस विशेष उपाय में सावन का अधिक मास चल रहा है, तो इस उपाय के लिए हमें 2 नाम लेने होंगे, कुंदकेश्वर महादेव और अवधूतेश्वर महादेव। इन दोनों का नाम लेकर सफ़ेद दुर्वा महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना। और जो आप घर से एक लोटा जल लेकर आए हैं वो महादेव के शिवलिंग के ऊपर इसी दुर्वा के ऊपर आपको धीरे-धीरे एक धारा से समर्पित करना है। जब आप जल शिवलिंग के ऊपर समर्पित करेंगे तो जल जलाधारी से नीचे आएगा। इस जल को किसी भी पात्र में झेल लेना। जल लेने के बाद कुंदकेश्वर और अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर इस दुर्वा को भी उठा लेना। उठाने के बाद इस दुर्वा को अपने घर लेकर चले जाना। और जो व्यक्ति आपके घर में बहुत ज़्यादा बीमार है, जो जल आप महादेव के मंदिर से लेकर आए हैं उसे उस व्यक्ति को वो जल पिला देना। मात्र एक चम्मच पिला देना कुंदकेश्वर और अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर। और जो दुर्वा आप महादेव के मंदिर से लाए हैं उसे संभाल कर रखना। अगले दिन एक कटोरी में जल लेना, मात्र थोड़ा सा जल लेना। उस जल के अंदर आपको दुर्वा को 5 से 10 मिनट के लिए रख देना और 5-10 मिनट बाद दुर्वा को जल से बाहर निकाल कर वो जल जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीमार रहता है उसे पिला देना। इस उपाय को 7 से 8 दिन करके देख लेना, उस व्यक्ति की बीमारी धीरे-धीरे करके कम हो जाएगी। चाहे कितनी भी बड़ी बीमारी हो, सावन के अधिक मास में किसी भी दिन इस उपाय को कर सकते हैं। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल।